दोस्तों, भारत में आजकल पहली बार ऐसा हुआ है कि भारत के खिलाड़ी के खिलाफ भारत के ही लोग हैं। मैं बात कर रहा हूं हार्दिक पांड्या को। कल के मैच में इतने ज़्यादा छक्के लगे, लगभग 38 छक्के लगाए गए और जो रिकॉर्ड है और बता दें इतना बड़ा रन भी बना है। और उसके बाद मुंबई की बल्लेबाजी ज़बरदस्त थी, लेकिन इस हार का पूरा ठीकरा हार्दिक पांड्या के सर पर फूटा। बता दें उन्होंने 24 गेंदें खेली, 20 रन बनाए, जबकि उन्होंने शुरुआत के ही दो गेंदों में 10 रन ठोक डाले थे। यानी कि कहीं ना कहीं 22 गेंदों में उन्होंने जो बाकी के जो रन्स बनाए वो कमाल के नहीं थे। जी हाँ, सबसे ज़्यादा जो है मुंबई को तकलीफ में डालने वाले ये रन थे। 120 का स्ट्राइक रेट, जहां पर 20-20 बॉलों पर लगभग 50 से 55 रन बन रहे थे कल के मैच में, वहां पर हार्दिक पांड्या कप्तान है और जिम्मेदारी संभालते हुए 20 गेंदों में सिर्फ 24 रनों का योगदान दिया, जिसके बाद सोशल मीडिया पर तो वो ट्रोल हो ही रहे, लेकिन फैंस मैदान में भी हार्दिक पांड्या को छोड़ने का नाम नहीं ले रहे। हार्दिक के खिलाफ जी हाँ, जिस प्रकार का गुस्सा लोगों के बीच में है वो ऐसा इसलिए क्योंकि रोहित शर्मा को कप्तानी से हटाकर हार्दिक पांड्या को कप्तान बनाया गया, जिसकी वजह से मैदान पर हार्दिक को काफी ज्यादा इसका जो है ट्रोलिंग सहनी पड़ी, जिसकी वजह से उनकी बल्लेबाजी, फील्डिंग और कप्तानी पर इसका सीधा असर देखने को मिल रहा है। तो क्या हार्दिक पांड्या कप्तानी छोड़ सकते हैं आने वाले समय?